सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आप सबको सुनकर के काफी हैरानी होगी क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार ने यानी गवर्नमेंट ऑफ यूपी ने ट्विटर से ट्वीट किया है कि तीन लाख नए स्वयं सहायता समूहों का गठन किया जाएगा। अब तीन लाख नए स्वयं सहायता समूह का मतलब है कि कम से कम तीस लाख लोगों का समूह में जुड़ना, क्योंकि एक समूह में जो न्यूनतम लोगों की संख्या रहती है वो दस रहती है। दस से ऊपर भी लोग रह सकते हैं, लेकिन दस जरूरी हैं। ऐसे में आप देख सकते हैं तीन लाख नए स्वयं सहायता समूह बनेंगे तो तीस लाख लोग उसमें आसानी से जुड़ेंगे। अब इतनी भारी मात्रा में मैं आपको बता दूं कि अपने पूरे देश में आंगनबाड़ी वर्कर भी नहीं है। हर एक राज्य की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी को अगर आप मिला लें तब भी तीस लाख की आबादी मुश्किल से पहुंचेगी, क्योंकि बहुत सी बहनें रिटायर भी हो चुकी हैं। अब ऐसे में आप सब भाई बहन बताओ, इतनी भारी मात्रा में तो अकेले उत्तर प्रदेश सरकार समूह में नए समूह बनाने वाली है, बाकी पुराने समूह न जाने कितने चल रहे हैं। जितनी आंगनबाड़ी बहनें नहीं हैं उससे कहीं कई गुना ज्यादा तो समूह की महिलाएं पहले से कार्यरत हैं। अब इन सब चीजों के चलते आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक ये चिंता का विषय जरूर बना हुआ है। इस बारे में आप सबकी क्या राय है कमेंट में आप बताइएगा। मैं आपको अवगत कराना चाहूंगा, आपके गांव में एक, दो या फिर तीन, अधिकतम चार, तीन होंगे या चार होंगे, जैसी आबादी होगी तो इतना आपके वहां आंगनबाड़ी हो सकती है। लेकिन एक गांव में अगर समूह की संख्या देखी जाए तो चार, पांच, छह समूह आपको आसानी से मिल ही जाएंगे। हो सकता है इससे ज्यादा भी मिल जाए, दस दस समूह भी मिल जाएं। दस समूह का मतलब सौ महिलाएं उससे जुड़ी हैं, पांच समूह का मतलब पचास महिलाएं जुड़ी हैं, तीन समूह भी होंगे तब भी तीस महिलाएं हो गई। अब ऐसे में इतनी तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहनें भी नहीं हैं जितने समूह की महिलाएं पहले से कार्यरत हैं। अब ऐसे में तीन लाख नए स्वयं सहायता समूह अगर बन जाएंगे तो तीस लाख लोग न्यूनतम और जुड़ जाएंगे। अब ऐसे में आप बताओ, समूह की बढ़ती भागीदारी और आंगनबाड़ी बहनों का घटता संख्या बल अपने आप में आंगनबाड़ी बहनों के लिए चिंता का विषय बना है, क्योंकि आंगनबाड़ी की जो भर्तियां हैं वो आप देख रहे हैं, जाने कब से बहनें उम्मीद लगा करके बैठी हैं कि भर्ती हो जाए तो काम चले। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि सरकार आंगनबाड़ी बहनों के कार्यों को जिस तरीके से समूह के ऊपर लाद करके करवा रही है, ऐसे ही धीरे-धीरे करके समूह द्वारा ही कार्य सारे संचालित करवाए जाएं और उनमें उनकी भागीदारी धीरे-धीरे बढ़ती जा रही है। जैसे आप राशन वितरण का कार्य ही ले लो, पहले कच्चा राशन पहुंचाने का कार्य था, उसके बाद प्लांट लगा करके निर्माण का भी कार्य उन्हीं को सौंप दिया गया। अब निर्माण भी वही करें और पोषाहार बना करके लाएं, केंद्र पर दे दें। उसके बाद वितरण में भी सहयोग का ऑर्डर आ गया। ऐसे धीरे-धीरे करके आप देख रहे हैं कार्यों को आंगनबाड़ी के कंधों से छीन करके मानो जैसा लगता हो कि समूह को जो है सौंपा जा रहा है। ऐसे में आप सब अपनी अपनी राय कमेंट में देना और बढ़ती आबादी और भागीदारी जिस कदर आप देख रहे हैं, सरकार का एक बहुत ही बड़ा ये वोट बैंक भी आप कह सकते हैं कि तैयार हो रहा है। वैसे इन समूह की महिला बहनों को मासिक मानदेय भत्ता स्वरूप कुछ भी सरकारें नहीं देती हैं, जो भी आता है वो काम के लिए धनराशि भेजी जाती है। अब उसी धनराशि में वो चाहे बचाएं या फिर उनको पहुंचाएं। अब इसी का एक नतीजा है कि आंगनबाड़ी केंद्रों में रजिस्टर्ड जो लाभार्थी हैं उन लाभार्थी की संख्या के मुताबिक वहां पर राशन भी नहीं पहुंच पाता है, क्योंकि उतनी संख्या में लाभार्थियों को ऊपर से ही राशन नहीं भेजा जाता। तो आखिर इसकी वजह क्या है? तो सोचिए, तो विभाग सरकार इस बारे में सोचे। आबादी तो इनकी बढ़ती जा रही है, लेकिन इनकी मेहनत का पैसा अगर इनको नहीं मिलेगा तो वो चार पैसे कहां से कमाएंगी? जो भी विभागीय योजनाएं आएंगी उन्हीं में से वो भी जो है इसी तरीके से कमाएंगी और उस कमाने के चक्कर में बहुत से लाभार्थी भी छूट जाएंगे और फिर उसका जो मेन कारण बनेगा वो लड़ाई झगड़े की नौबत आएगी, क्योंकि वहां पर जो भी लाभार्थी को राशन नहीं मिलेगा तो वो भी अपना झगड़ा करेगा। अब ऐसे में आप सब बताओ, राज्य ब्यूरो लखनऊ में एक आर्टिकल आया, ग्राम्य विकास विभाग की योजना का लाभ लाभार्थी तक पहुंचाने के लिए तीन लाख नए स्वयं सहायता समूहों का गठन होगा। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने सोमवार को विधान जो है विधान भवन में आयोजित उच्च स्तरीय बैठक में ग्राम्य विकास विभाग की योजनाओं की समीक्षा के दौरान दिसंबर तक इनके गठन का निर्देश भी दिया है। उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना, मनरेगा और अन्य योजनाएं इनको लेकर के निर्देश दिए हैं और समय से बजट राशि व्यय करने को भी कहा है। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना की पात्रता की शर्तें और मानकों को पंचायत भवनों, विकास खंडों, सार्वजनिक स्थलों व जो है वॉल राइटिंग के माध्यम से दर्शाया जाए ताकि भ्रम की स्थितियां ना रहें। ग्राम चौपालों का दो माह का एडवांस रोस्टर सभी जनप्रतिनिधियों को अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराते हुए उन्हें चौपालों में आमंत्रित किया जाए। मौर्य ने राज्य में स्थापित होने वाले सभी दो सौ चार टीएचआर यानी टेक होम राशन प्लांट मई माह तक अनिवार्य रूप से स्थापित किए जाने के निर्देश दिए हैं। तो आप देख सकते हो वही प्लांट की बात हो रही है जो आंगनबाड़ी सेंटर पर राशन लाएंगे, टीएचआर लाएंगे, टेक होम राशन जिसको बोलते हैं। तो अब दो सौ चार ऐसे जो है प्लांट के बारे में बात हो रही है। सुझाव दिया है कि टीएचआर प्लांट का अध्ययन और अवलोकन इसको करने के लिए दूसरे राज्य में टीम भेजी जाए। यह भी कहा कि ब्लॉक प्रमुखों और खंड विकास अधिकारी के बीच संवादहीनता की स्थिति नहीं जो है रहनी चाहिए। केशव प्रसाद मौर्य ने ग्राम विकास विभाग की समीक्षा में निर्देश दिए। तो आप देख रहे हैं ये एक आर्टिकल निकल के उत्तर प्रदेश से आ रहा है। तीन लाख नए स्वयं सहायता समूहों का गठन दिसंबर तक करने की योजना चल रही है। अब ऐसे में आप सब वीडियो देखने वाले भाई बहन ही बता सकते हैं कि आप इस मुद्दे को लेकर के क्या सोचते हैं। वैसे मैं एक बात कहना चाहूंगा, आंगनबाड़ी बहनों के कंधों पर इस समय जो जिम्मेदारियां हैं वो बहुत ही ज्यादा हैं। अब ऐसे में अगर उनकी मेहनत को देखा जाए और उनके पैसों को देखा जाए तो उनमें बहुत बड़ा एक अंतर है। लेकिन समूहों का गठन हो जाना और समूह के लिए कोई भी मानदेय या भत्ता निर्धारित ना होना यह भी भविष्य के लिए इनकी बढ़ती आबादी के लिए चिंता का विषय है। कितनी भारी आबादी में सरकार ये चीजों को कर तो रही, बढ़ावा दे रही है, लेकिन ये अपना मेहनताना कहां से निकालेंगे। मान लो कोई पैसा आया, दाल का ही डाला गया, उस पैसे को वो कम लागत में खरीदे, लेकिन विभाग इतना भी वो नहीं है। विभाग जब भी पैसा देता है तो बाजार रेट से कम कीमत का ही पे करता है, उससे ज्यादा का नहीं, और बाजार में वो चीजें महंगी मिलती हैं, तो उनके लिए तो एक चिंता का विषय वहीं पर बन जाएगा। उसके अलावा जो आप देख रहे हैं, अगर उन्हीं पैसों में काट चपट करके अब बच्चों का, लाभार्थियों को जितने लाभार्थी होंगे उतनी मात्रा में टीएचआर नहीं आएगा तो भी एक ये चिंता का विषय बना रहेगा। वहीं बात करते हैं प्लांटों की। अब एक तरफ प्लांटों का निर्माण हो रहा है तो वहां पर काम करने के लिए समूह की आवश्यकता होगी, लेकिन अगर अभी भी देखा जाए तब भी उनकी मात्रा बहुत है और आगे तीन लाख नए समूह बन जाना ये अपने आप में एक बहुत बड़ी एक योजना समझ लीजिएगा, ये मैदान में उतर के आ जाएगी। अब ऐसे में इनमें बहुत से लोग हो सकता है काम करने के लिए जाएंगे भी निकल करके, बहुत से लोग नहीं भी जाएंगे, लेकिन इसमें होगा क्या, इसमें निर्माण और फैक्ट्रियों को जो है बहुत ही जल्दी से स्थापित किया जा सकेगा, क्योंकि तीन लाख समूह बनेंगे। अब समूह फ्री में नहीं बनते, हर महीना सौ दो सौ जो भी जो, जिस तरह से समूह चलाए उस हिसाब से हर महीना अपना पैसा भी जमा करना होता है। उन्हीं सब जमा पैसों से ही प्लांट लगाए गए थे जो कि जगह जगह लगे हैं, वो उन्हीं समूह वाली महिलाओं के पैसों से ही जो है स्थापित किए गए। अब ऐसे में आप देख सकते हैं ये सब सारी योजनाएं हैं, लेकिन इससे कहीं ना कहीं विकास की एक प्रक्रिया आगे जरूर बढ़ेगी, लेकिन इन समूह की महिला का कोई मेहनताना, कोई भत्ता निर्धारित ना होना ये एक चिंता का विषय है। और आंगनबाड़ी बहनों के कार्यों को इनको सौंप देना, उनसे करवाना, ये आंगनबाड़ी बहनों के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि आंगनबाड़ी बहनों की भी कोई नियमावली आज तक जो भी है वो ढंग की नहीं है कि उन जिनसे उनका अपना कार्य निर्धारित हो सके ढंग से, और इसीलिए गैरविभागीय कार्य भी लिए जाते हैं। और आंगनबाड़ी बहनों का कार्य छीन करके भी इधर उधर बांटे जा रहे, वो भी एक अलग मैटर है, क्योंकि समूह का हस्तक्षेप होने के बाद से आपने देखा है जगह जगह राशन वितरण मामले में काफी सारी कठिनाइयां भाइयों बहनों को देखने को मिलती हैं। तो इन्हीं सब चीजों के चलते आप सब क्या सोचते हैं उसके बारे में कमेंट में बताइएगा। वहीं दोस्तों आगे ले चलते हैं, आपको कुछ और बताते हैं। अमर चंद्र लाल भाई हैं, दरभंगा जिले से आते हैं, यानी बिहार के दरभंगा जिले से एक उन्होंने दुखद संदेश भेजा है। मैं आप सब भाई बहनों को अवगत कराना चाहूंगा, आप सभी परियोजना नेतृत्वकारी भाई बहनों और सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनों को बड़े ही दुख के साथ सूचित करना पड़ रहा है कि हायाघाट परियोजना के अंतर्गत पतोर पंचायत की कुल 11 आंगनबाड़ी सेविका बहनें बाल विकास परियोजना पदाधिकारी के बुलावे पर मीटिंग में जा रही थीं और अशोक पेपर मिल के पास ऑटो पलट जाने के कारण सभी सेविका गंभीर रूप से घायल हैं, जिसकी शुद्ध जो है विभाग से आज तक कोई नहीं लिया, यानी जिनका हालचाल तक विभाग ने नहीं पूछा।
ये मैटर तब का है, जबकि बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को जिस दिन घटना घटी उसी दिन जानकारी दिया गया। जब पंचायत के मुखिया जी एवं जिलाध्यक्ष कुमारी श्वेता सुमन के द्वारा इसकी जानकारी दी गई तो उन उनके जो है द्वारा बताया गया कि घायलों के इलाज के लिए मेरे पास कुछ भी सुविधा नहीं है, पर मृत्यु के उपरांत है। चार लाख रुपया कहने का मतलब आंगनबाड़ी सेविका को देखने तक की फुर्सत नहीं है और उनके पास इलाज तो दूर की बात। ये है हायाघाट के परियोजना अधिकारी महोदय और एक बुलावे पर हमारी आंगनबाड़ी जो सेविका बहनें भी जान छिड़कती हैं पर मर मिटने के लिए तैयार रहती हैं, पर उन्हें कोई परवाह नहीं हमारी आंगनबाड़ी सेविका बहनों के लिए। और साथ ही देखते हैं आगे इस मैसेज में क्या लिख करके उन्होंने भेजा है। लिखा है, लेकिन एकता में बल है हमारे भाइयों बहनों, हमारी जितनी भी आंगनबाड़ी सेविका घायल हैं उनके इलाज के लिए, उनकी सलामती के लिए उन्हें सहारे की जरूरत है। आज जिलाध्यक्ष और कमेटी के द्वारा उनके घर पर जाकर के उन सभी आंगनबाड़ी सेविका से मिली और जल्द स्वस्थ होने की कामना ईश्वर से की। जिलाध्यक्ष कुमारी श्वेता सुमन दरभंगा से आती हैं, उन्होंने वहां पर घायल बहनों को उनके घर पर मिलकर के बहनों को हिम्मत दिया है। आप देख सकते हैं इस तरीके से जो बहनें हैं वो मिलने गई, लेकिन विभाग से कोई मिलने तक इन बहनों से नहीं आया। काफी बहनों को चोटें आई थी और ऐसे में आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं। और इन सब बहनों के वहां पर जो है विभाग की तरफ से कोई सुध लेने तक के लिए नहीं गया, जबकि इन बहनों को मीटिंग के लिए अधिकारी ने बुलाया। उसके बाद उनका रास्ते में ऑटो पलटा। विभाग का और एक इंसानियत के नाते भी कार्य दायित्व था, भले ही आपने बुलाया हो या ना बुलाया हो, फिर भी अगर आपके ही निचले पायदान पर आपकी सहकर्मी वो कार्य कर रही हैं और अगर जो है ऐसा कुछ हुआ तो आपका भी कार्य दायित्व उनका हाल चाल तक लेना। लेकिन यहां पर बताया जा रहा है ऐसी कोई चीजें नहीं हुई, जिस वजह से अमर चंद्र लाल भाई यूनियन से आते हैं दरभंगा जिले से, उन्होंने एक ये दुखद संदेश भेजा है जो कि आप देख सकते हैं। हमारी आंगनबाड़ी बहनें कभी सरकार कहती है, कभी मंत्री कहते हैं आओ भीड़ जुटाओ, और बहनें हमारी वहां तुरंत पहुंच जाती हैं। तो आप देख सकते हैं यहां पर जब कोई घटना घटती है तो कोई पूछने वाला नहीं होता है। आप देखिएगा और कहते हैं कि जो है मृत्यु के उपरांत चार लाख का प्रावधान है। अरे कौन लेगा ऐसे पैसों का, किसको चाहिए ऐसे चार लाख रुपए? तो यहां पर जान से बढ़कर क्या है। तो यहां पर इस तरह से लोगों के जो फिर बाद में जो शब्द आते हैं वो भी काफी कठोर होते हैं। सलमा भी बहन है, मध्य प्रदेश के शाजापुर जिले से आती हैं और उन्होंने अपने वहां से कुछ जानकारी भेजी है। दरअसल बुलंद आवाज नारी शक्ति संगठन से योगिता कावड़े बहन इंदौर गई थी और उन्होंने जो है आप देख सकते हैं वहां पर बहनों को अपना एक जो है पहुंच करके बहनों को हिम्मत दिया है। तो आज इंदौर में सीडीपीओ संघ और सुपरवाइजर बुलंद आवाज संगठन इंदौर, उन सबने वहां पर जाकर के समर्थन दिया है, जिसमें मैं खुद स्वयं और इंदौर में शामिल हुई थी। तो सलमा भी बहन भी वहां पर पहुंची थी। आगे आपको बताना चाहेंगे कुछ फोटो भी ऑल इंडिया के पास बहन ने भेजी हैं, जिनमें कि आप देख सकते हैं योगिता कावड़े बहन, और साथ ही और भी आपको दिखाना चाहेंगे कुछ तस्वीरें और भी ऑल इंडिया के पास आई हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। तो मध्य प्रदेश में बहनें प्रदर्शन कर रही हैं और उनका तीस दिन का उपवास वाला प्रदर्शन चल रहा है। अब ऐसे में कहना चाहूंगा मध्य प्रदेश सरकार से कि इस बारे में ध्यान दें।
आपकी 25 तारीख से जो लाडली बहना योजना है जिसके लिए आवेदन होने हैं उसमें भी आप सबको पता है फिर आगे के कार्यों में बाधा आएगी। तो इसीलिए यहां पर मध्य प्रदेश सरकार आंगनबाड़ी बहनों के संयुक्त मोर्चा को बुला करके बैठक करवाए और उनकी समस्याओं पर विचार करे। साथ ही साथ लिखित में विचार किया जाए, ये नहीं कि झूठा आश्वासन देकर के मात्र धरना खत्म करना उनका एक उद्देश्य रहे। साथ ही आपको बता दें कि देवरिया जिले से डीपीओ महोदय का एक लेटर आया 21 मार्च को कृष्णकांत राय जी का, और उन्होंने अपने वहां के सीडीपीओ लोगों को यह लेटर भेजा है कि आप अवगत हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप पर लगभग 30 प्रतिशत लाभार्थी आंगनबाड़ी केंद्र पर 3 से 6 वर्ष के जो हैं उनको उनकी संख्या जिसकी 40 से अधिक है, उक्त केंद्रों पर 3 से 6 वर्ष के लाभार्थी का विवरण निम्न बिंदुओं पर समीक्षा करते हुए अनर्ह लाभार्थी को माइग्रेट या डीएक्टिवेट किया जाना है। जिन बच्चों की आयु 6 वर्ष पूरी हो गई हो उनको हटाना है, जो प्राथमिक विद्यालय में नामांकित है उनको, जो किसी विद्यालय में नामांकित है उनको, जो आंगनबाड़ी केंद्र पर उपस्थित नहीं होते हैं उनको। तो यानी जो वास्तविक लाभार्थी है वही रखे जाएंगे, फर्जी लाभार्थी हटाए जाएंगे। तो जिन भी 3 से 6 वर्ष के बच्चों की संख्या जिन भी केंद्रों पर 40 से अधिक है पोषण ट्रैकर पर, उनका वहां पर वहां पर ये समीक्षा करवाया जाएगा। आपको निर्देशित किया जाता है कि विकास परियोजना इनकी पोषण ट्रैकर आईडी 3 से 6 वर्ष के लाभार्थी इनकी समीक्षा करो और 25 मार्च तक माइग्रेट या फिर डीएक्टिवेट इसको करना सुनिश्चित करो। आंगनबाड़ी केंद्रों की सूची जहां 3 से 6 वर्ष के बच्चों की संख्या 40 से अधिक है उन लोगों का ही वहां पर यह सब किया जाएगा। तो फर्जी लाभार्थी मत दो, अपना पोषण ट्रैकर मेंटेन रखो। इधर पुष्पा देवी बहन है, सहारनपुर से आती हैं। भूकंप के तेज झटके जिले सहारनपुर के गंगोह ब्लॉक में सालियर गांव में। इस तरह से बस इतना सा ही मैसेज उन्होंने लिख करके भेजा है। आप सब बहनों को क्या कहीं भूकंप के झटके कल महसूस हुए तो इस बारे में भी आप बता सकते हैं। इन्होंने साढ़े दस बजे शाम के टाइम मैसेज किया था, तो शायद हो सकता है आ, शाम को ये कुछ देखने को मिला हो। खैर जैसा कुछ हो आप बताना। शकुंतला बहन है, कौशाम्बी से आती हैं और पैन कार्ड आधार कार्ड पूछ करके जानकारी देने के बाद शशिबाला दीदी के अकाउंट से दस हजार रुपया कट गया है। आप देखिएगा यहां पर शकुंतला है, कौशाम्बी से ही आती है। दूसरे नंबर से कॉल करने पर दुबई जो है इस तरह से और पाकिस्तान ये सब बताता है लोकेशन। बाकी देखिएगा यहां पर उन्होंने लिखा, मेरा नाम शकुंतला देवी है, मैं चायल ब्लॉक कौशाम्बी से हूं। मेरे यहां दो आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के पास बीएलओ के रूप में इस नंबर पर से जो है कॉल आया, पैन कार्ड आधार कार्ड की जानकारी देने के बाद खाते से दस दस हजार रुपया कट गए। इस तरह से आप देख सकते हैं ये एक आ, समाचार निकल गया जिससे आप सब बहनों को सावधान रहना है। मालती बहन मैनपुरी से आती है, इन्होंने लिखा सभी आंगनबाड़ी बहनें ध्यान दें, तेईस तारीख को यानी आज के दिन यानी कल के दिन राज्य मंत्री प्रतिभा शुक्ला मैनपुरी नुमाइश पंडाल में आ रही हैं, इसीलिए आप सभी लोग आंगनबाड़ी कार्यकर्ती सहायिका को तेईस तारीख को यानी कल साढ़े नौ बजे हर हाल में मैनपुरी नुमाइश पंडाल में आना है। सभी को यूनिफॉर्म में आना अनिवार्य है। इस तरह से आप देखेगा विभागीय अधिकारियों का आंगनबाड़ी बहनों को संदेश पहुंचने लग गया, क्योंकि मंत्री जी आ रही हैं तो भीड़ वहां पर बढ़ानी है। अब मालती बहन, उन्होंने नीचे लिखा भी है, देखिए भैया जी यह मैसेज हमारी सुपरवाइजर मैडम ने भेजा है, क्या राज्य मंत्री जी हम बहनों को कुछ देंगी या ऐसे ही भीड़ जुटाने के लिए बुला रहे हैं? मैडम जी ने तो कुछ बताया ही नहीं, भैया जी आप ही बताएं। तो देने वाली कुछ नहीं है, मिलेगा कुछ नहीं, वो अपना जो भी योजनाओं का प्रचार प्रसार होगा वो करेंगी और उसके बाद चली जाएंगी। देने के लिए कोई मानदेय बढ़ोतरी के लिए नहीं आ रही कि मानदेय बढ़ोतरी करके जाएंगी या कुछ आंगनबाड़ी बहनों आप सबको वहां पर दे करके जाएंगी। आप या कुछ बहनें होंगी जो बस सेल्फी लेना अपने आप में एक बहुत बड़ा सुख समझेंगी और वहां पर सेल्फी उनके साथ ले लेंगी, बस उनका अपना जो भी आत्मसंतुष्टि समझ लीजिएगा वो पूरी हो जाएगी। बाकी मिलने वाला किसी को ऐसा कुछ नहीं है जिससे आपकी आर्थिक समस्याओं का निपटारा हो। इधर देखिए रजनी सैनी बहन है, मेरठ से आती हैं, इन्होंने लिखा कि प्यारे सुधांशु भैया नमस्ते, मैं जानकारी चाहती हूं कि बाल पिटारा के 32 सप्ताह पूरे कर लिए हैं, क्या इसके आगे भी कार्य होगा? तो बहन मैं कहना चाहूंगा सप्ताह पूरे करना जरूरी नहीं है। बाल पिटारा पर जो मेन काम है वो है लाभार्थी का एंट्री करना, उनका रजिस्ट्रेशन करना। रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऑल इंडिया ने बहुत पहले बता दिया है और करके भी सब दिखाया था, वीडियो भी अपलोड किया था। तो वहां पर डेटाबेस पर बच्चों का जो है बाल पिटारा पर अपना रजिस्ट्रेशन करो, 3 से 6 वर्ष के लाभार्थी का, उनका फोटो लगता है और पूरा नाम पता सब भरा जाएगा और उनका रजिस्ट्रेशन होगा, वो करना है। और वो कैसे करना है चैनल पर पहले से प्रसारित है। पुष्पा बहन लखीमपुर खीरी से उन्होंने लिखा, जब कोर्ट का आदेश है तो हम लोग संचारी रोग और फाइलेरिया और दस्तक अभियान, गोल्डन कार्ड, इनका काम क्यों करें? हम लोग के पास वैसे भी बहुत काम है, हम लोगों का सबसे ज्यादा शोषण हमारे विभाग के अधिकारी करते हैं। स्वास्थ्य विभाग से कोई भी फोन आता है हमारे अधिकारी कर्मचारी तैयार हो जाते हैं। हमारी आंगनबाड़ी काम करेंगी, हम बहनों को ही क्यों सूली पे चढ़ाया जाता है? आशाएं किस लिए सरकार ने रखी हैं? आशाओं पर उनके विभाग के डॉक्टर और एनएम जबरदस्ती काम नहीं करवाते। हम बहनों के विभाग में तो जो कोई भी विभाग का अधिकारी चला है, बोले तुम्हारी आंगनबाड़ी को ऑफिस में झाड़ू लगाना है, तो हमारे विभाग के अधिकारी ये नहीं कहेंगे कि हमारी आंगनबाड़ी नहीं जाएंगी, वो उल्टे हम बहनों पर दबाव डालेंगे, जाओ नहीं तो सेवा समाप्त कर देंगे और स्पष्टीकरण पकड़ा देंगे। तो ये एक बहुत बड़ी जो है भ्रांति है हमारे ही विभाग में जो फैली है, जो हमारी आंगनबाड़ी बहनों से अपने विभाग के कामों को ध्यान में ना रख करके बाकी के कामों में उलझाए रखा जाता है। जबकि कोर्ट कहता है कि बहनों से गैर विभागीय कार्य ना कराया जाए, यहां तक कि चुनाव जैसे काम में भी ना लगाया जाए, क्योंकि इनके ऊपर जो पहले से काम दिए गए हैं जो बाल विकास विभाग के हैं वो महत्वपूर्ण हैं। अब फिर भी इन चीजों का कोई मोल नहीं है, कोर्ट के आदेशों का भी, और अवहेलना जमकर के आपको जगह जगह देखने को मिलती है। आए दिन नए से नए काम भी डाले जाते हैं। अब दोस्तों आगे ले चलते हैं और आपको बताते हैं, ये एक देशराज तिवारी भाई अमेठी से आते हैं, पोषण पखवाड़ा उनके वहां पर मनाया गया था।
और ये जिला कार्य जो कार्यक्रम अधिकारी संतोष कुमार श्रीवास्तव, सीडीपीओ सुपरवाइजर सभी लोग वहां पर उपस्थित रहे से और एक ये फोटो भी वहां पर उन्होंने भेजी है। इनके अलावा ये यहां पर हैं उषा देवी संत कबीर नगर से आती हैं, पोषण पखवाड़े के तहत फोटो भेजी गई। और ये मीरा देवी जौनपुर से आती हैं, सम्मानित किया गया। साथ ही ये बहनें सुरेखा देवी अयोध्या से राशन वितरण किया। इनके अलावा ये है मालती रायबरेली से, उन्होंने ये एक फोटो भेजी। और ये एक बहन है अनीता गर्ग मुजफ्फरनगर से, उन्होंने एक फोटो भेजी है। और ये एक बहन है विमला देवी कानपुर नगर से आती, वहां से एक फोटो आई है। साथ ही आज दोपहर के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगले शाम की खबरों में आप सब भाई बहनों को हम फिर मिलते हैं। धन्यवाद।